नमस्कार, वंदे मातरम, भारत माता की जय। आज ये जो सब्जेक्ट मैंने लिया है, वो मैंने बहुत ही एनालिसिस किया हुआ सब्जेक्ट है, इसलिए मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती थी। कभी भी मैंने नहीं देखा है मतलब कि बहुत सारे ऐसे माँ बाप जो अपने स्टेटस को ज़्यादा रिप्रेजेंट करने की आज फैशन लगी पड़ी है कि हमारा बच्चा तो इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ता है, हाई प्रोफाइल स्कूल है, एक लाख रुपया हम लोग फीस भरते हैं, वगैरह वगैरह। और वहाँ पर तो ये एक्टिविटी है, वो एक्टिविटी है, चाहे उनका बच्चा पढ़ना वहाँ चाहे या ना चाहे, लेकिन खुद का स्टेटस सिंबल दिखाने के लिए उनके बच्चों को उस स्कूल में जाना बहुत ज़रूरी हो गया है। तो मैं वैसे माँ बाप को पूछना चाहती हूँ कि अगर आप एक लाख रुपया अगर फीस भरते हो तो क्या आपको इतना भी अधिकार नहीं है कि आप स्कूल के सामने अपनी खुद की कुछ डिमांड्स रख सकें? क्योंकि आज शिक्षण भी अगर आप लोग देखोगे कि मुझे तो लगता है वो मजाक ही बन गया है, मुझे नहीं लगता उसका कोई वैल्यू रहा है। क्योंकि आज से 20 साल या 25 साल पहले अगर आप देखोगे ना तो 60 परसेंट वाले का भी एक रिस्पेक्ट हुआ करता था, आज 95 परसेंट वाले का भी कोई वैल्यू नहीं रहा है। तो शिक्षण सबसे पहला मुझे लगता है कि ये मजाक बन चुका है, ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है। दूसरा कि मैंने कभी भी सेंट मैरी स्कूल में है ना रामायण या रामनवमी या महाभारत की बातें नहीं सुनी है, ना तो कभी उनको ऐसे प्लेस कराए जाते हैं, ठीक है। हाँ, उनका मजाक ज़रूर उड़ाया जाता है। अभी बीच में भी एक वीडियो काफ़ी वायरल हुआ था जिसमें सेंट मैरी स्कूल में उन लोगों ने राम और सीता की बहुत मजाक उड़ाई थी और फिर आगे चल के खैर माफ़ी मांगी। लेकिन हमारे देश में माफ़ी मांगने के लिए तुम कुछ भी गलत कर सकते हो, फिर माफ़ी मांग के हम लोग उनको माफ़ कर देते हैं। अगर आप लोग एक लाख रुपया फ़ी भर के आप अपने बच्चों को इतनी बड़ी स्कूल में पढ़ाते हो, जबकि आप खुद इतने मॉडर्न हो कि आपके पास टाइम नहीं है अपने बच्चों के लिए, मतलब आजकल माँ बाप बनना भी एक फैशन हो गया है ऐसा मुझे लगता है। लोग मानते हैं कि बच्चों को वीक में एक दो बारी गार्डन ले गए या मल्टीप्लेक्स में मूवी दिखा दिया, अच्छे कपड़े लाकर दे दिया, मतलब हमारा जॉब रोल वहाँ पर ख़त्म हो जाता है। जब बच्चे बड़े हो जाते हैं तो हम लोग सो कॉल्ड मॉडर्न लोग हैं, इसलिए हम हमारे बच्चे को पूछते नहीं है कि तुम कहाँ जाते हो, किसकी संगत में रहते हो। हम लोग दारू पीना फैशन समझते हैं, सिगरेट पीना हम लोग एक स्टेटस सिंबल समझते हैं, इसलिए हम हमारे बच्चों को टोकते नहीं हैं। जब आपको कुछ करना ही नहीं है तो आप पैसे फेंक कर किसी और से तो ये काम करवा सकते हो। क्या आप, आप अपने बच्चों को किसी और के अगर हवाले कर कर उनसे तो संस्कार दिला सकते हो? आज ऐसा कहा जाता ना, पैसा किसी का भी मुंह बंद कर सकता है और तुम जो चाहो वो चीज़ तुम पैसों के दम पर करा सकते हो। तो आप लोग साल में एक बार ही अपने बच्चों के स्कूल के प्रिंसिपल या डीन को मिलकर क्यों आप लोग उनसे बात नहीं करते हो कि जितनी भी हमारी पौराणिक कथाएं हैं उनके ऊपर उनको प्लेस कराए जाए, या नवरात्रि में स्पेसिफिकली गरबा का आयोजन किया जाए, या उनको पंद्रह दिन में एक बारी वहाँ आरती चलाई जाए या हनुमान चालीसा चलाया जाए, ताकि बच्चों अपने धर्म के प्रति उनके भी मतलब कि जो कर्तव्य है उसको समझे, उनके धर्म का इम्पोर्टेंस समझे। क्या कितने ऐसे पेरेंट्स हैं जो स्कूल में जाकर इस तरीके की बात करते हैं?
अगर आपके पास टाइम नहीं है, आप इतना पैसा दे रहे हो, लेकिन आप लोगों को अच्छा लगता है कि आप क्रिसमस पे अपने बच्चे को जोकर बनाकर भेज देते हो। वो लोग लिख कर देते हैं आपके बच्चों को कि कल रेड कलर की टोपी, वाइट कलर की टोपी, पता नहीं क्या वो टोपा बनाकर आप अपने बच्चे को भेज देते हो। ठीक है? लेकिन कभी भी आपको अपने धर्म का इम्पोर्टेंस नहीं कि आप बड़ी वाली स्कूल में जाकर ये बोले कि आप हमारे बच्चे को ये सारे प्लेस करवाइए, उनसे रामायण की भूमिका है उनको समझाए, उन, उनसे वो नाट्य रूपांतर कराकर हमारे बच्चों को वो उस रोल में आप लोग उनको सिखाइए, आप उनको धर्म का ज्ञान दें। वीक में एक बार ही आप उन लोगों से डिस्कस करें। मुझे नहीं लगता आज हम लोग भी पढ़े थे ये थीटा गामा बीटा, मेरे को तो आज तक ज़िंदगी में वो सब चीज़ें काम नहीं आई है। आज अगर एक लाख लोग अगर मुझे फॉलो कर रहे हैं, वो मेरे अच्छे मतलब नसीब है, इतने सारे लोग आज मुझे पसंद कर रहे हैं, तो मैं मानती हूँ कि एटलीस्ट मेरे में एक टका कुछ तो आवड़त है कि चलो लोग एटलीस्ट मुझे सुनना पसंद कर रहे हैं। मेरा वो कॉन्फिडेंस है कि आज दस जन के सामने खड़े रहकर आज पचास लोग हमको जॉब में जब हम जाते हैं वो लोग हमको रिपोर्ट करते हैं, वहाँ मेरे को ये थीटा वीटा बीटा गामा कुछ भी मेरे को ज़रूरत नहीं पड़ी है आज तक। आज सारी चीज़ें टेक्नोलॉजी के हिसाब से चल रही है, सिर्फ आप लोग एंटर मारोगे चीज़ें तैयार हो गई। इतने सारे पिवट टेबल्स आ गए कि आपको कुछ नहीं करना है, आपको एक वन डाउन रखना है और वो आपको देगा, आपको सिर्फ रिफ्रेश करने हैं पिवट टेबल और आपके डेटा रेडी हो जाते हैं। तो आपके बच्चों को आप किस चीज़ के एक लाख रुपया दे रहे हैं, सिर्फ पटर पटर इंग्लिश बोलने के? जहाँ आप लोग देखोगे ना कि एक चीज़ हमेशा आप लोग समझ लो, आज आप विदेशी लोगों को देखिए, आज वो लोग है ना हरे रामा हरे कृष्णा के पीछे पागल है, और आपके बच्चे को पता भी नहीं होगा हम जन्माष्टमी क्यों मनाते हैं। आज आप कितने भी फॉरेनर्स को देख लो, वो लोग सनातन धर्म अपना रहे हैं और आपके बच्चों को मंदिर जाने में शर्म आ रही है। मतलब ये कहाँ तक आप सही हो एज अ पेरेंट, ये ये मैं सोचने के लिए आज ये वीडियो बनाया है। आपके बच्चों को ना इतना कॉन्फिडेंट होना सिखाइए कि वो अपनी बात रख सके तो पचास जन उसको सीखे, उसको सुने, ढंग से समझे आपके बच्चे को। और जितने भी माँ बाप ये मानते हैं कि इंग्लिश एक स्टेटस सिंबल है, मैं उन लोगों को बता दूं कि हिंदी सबसे पुरानी हमारी भाषा है, हमारी राष्ट्रभाषा भी है। तो आप अपने बच्चों को है ना अपनी राष्ट्रीय भाषा सिखाइए। अंग्रेज़ जो पटर पटर इंग्लिश बोलते हैं ना, वो उनकी उनकी जन्म की भाषा है, वो हमारी भाषा नहीं है जिसके पीछे आप लोग भाग रहे हो। और इंग्लिश बोल के आपको किसको इम्प्रेस करना है? मतलब मुझे ये समझ में नहीं आता कि जो पढ़े लिखे नहीं होते हैं क्या वो लोग होशियार नहीं होते हैं? आज एक आप किसी भी को भी देख लो, आज अगर आप जिसके पास से सब्जी खरीदते हो, क्या वो एमबी है? लेकिन वो हिसाब बराबर लगाता है, लेकिन वो अपना घर बराबर से चलाता है। जबकि आप लोग देख लो, ये कोरोना काल में देख लो कितने बड़े बड़े लेवल पर नौकरी करने वालों की जॉब छूट गई। अगर आपके इंग्लिश बोलने वाले लोग अगर इतने इंपॉर्टेंट होते तो उन लोगों की जॉब नहीं जाती, बल्कि उनको बाइडेन या ट्रंप का फ़ोन आता कि यार तुम इधर आ जाओ, तुम्हारी यहाँ ज़्यादा ज़रूरत है।
मतलब इंग्लिश के पीछे भागना मुझे आज तक समझ में नहीं आया है। आप सिर्फ है ना ज़िंदगी में एक चीज़ समझ लीजिए, अगर आपको सुखी रहना है कि पूर्व से है ना सूर्य निकलता है, जबकि पश्चिम में जाके है ना वो डूब जाता है। तो ये पश्चिमी संस्कृति को जो अपनाकर आप अपने आप को मॉडर्न बनाने के चक्कर में जो गिर रहे हो ना, ये आप डूबने वाली है ना कगार पर आ गए हो। क्योंकि आज जो फॉरेनर्स है ना वो लोग साड़ी पहनते हैं और आपकी बेटियां ना फटी जीन्स पहन रही है। वो लोग है ना सनातन धर्म अपना रहे, अपनी शादी को पूरे रीति रिवाज से कर रहे हैं, हिंदू धर्म के शास्त्र के श्लोक के हिसाब से कर रहे हैं, जबकि आपके बच्चे ना कोर्ट में जाकर लव जिहाद का शिकार बन रहे हैं और आपको मतलब हवा भी नहीं होती आपकी बेटी या बेटा क्या कर रहे हैं। आज आपके बच्चे नशे के में हालत में घूम रहे हैं, आपको पता नहीं चल रहा है। तो किस चीज़ के आप पेरेंट्स हो, क्या आप उनकी भलाई के लिए कर, मतलब एक लाख रुपए की फीस फेंक दी प्रिंसिपल के मुंह पर, आप अपने बच्चों को जताओगे इतनी बड़ी स्कूल में हमने तुम्हें पढ़ा है, तुम्हारा बच्चा बोलेगा तुमने और क्या किया है, पैसे फेंकने के अलावा तुमने हमको संस्कार तो दिए ही नहीं। आज अगर कोई हमारे सामने अगर श्लोक बोलता है या भागवत गीता का कुछ भी ज्ञान देता है, हमको तो कुछ पता ही नहीं है वो क्या है। हम ये फेस्टिवल क्यों, क्योंकि मम्मी पापा तो हमको फेस्टिवल के टाइम पे बाहर लेकर चले जाते हैं, तो ये फेस्टिवल का क्या इंपॉर्टेंस है वो तो मम्मी हमें पता ही नहीं है। तब आप हो जाते हो फेल। आप चाहे कितने भी पढ़े लिखे हो ना, आप फेलियर हो एज अ पेरेंट। ये चीज़ें आप लोग समझ लो। तो सिर्फ पैसे फेंक कर अपनी स्टेटस के हिसाब से आप अपने बच्चों को ज़बरदस्ती ना ऐसी स्कूलों में ना डालें जो आपके बच्चे को धर्म से दूर कर दे और अंग्रेजीपन के चक्कर में ना आपका भी भविष्य डुबो दे। ये बहुत सोचने वाली बात है, अगर आप सोचना चाहें तो एक बार ज़रूर इस पर गौर करिएगा। वंदे मातरम, भारत माता की जय।